यह स्टार्ट करते हैं निवसेट एक्चुल 2011 पेपर का सॉलूशन आप देखिए एक चीज इंपॉर्टेंट है इस पेपर के अगर हम कोशन देखें तो मैस के या रिजुदिंग के या कंप्यूटर के कोशन अच्छे हैं सिंपल और तफ दोनों कोशन का कॉंबिनेशन से जो सब्सक्राइब करेंगे जिसमें भी जरा भी डाउट होगा वो डिसकस करते हूं चलेंगे पेपर के सॉलूशन को अच्छे दे समझें और पेपर के सॉलूशन से ही हम अपने आपको डेवलब कर सकते हैं किस दंग से पढ़ाई करनी है कोर्स आपके पर अल्लेडी है अब आपको पता है कि बात कर रहा है तो इसके लिए फॉर्मॉला एक सिंपल होता है जो मैंने आपको बताया था कभी भी पॉलियों में अगर पूछें तो एक चीज इंपॉर्टेट है जो याद रखनी है आपको क्या कि साइट नहीं होना चाहिए तो मैंने आपको तरीका बताया था एंसी टू माइनस ऑफ नंबर और साइड यह एकवल तो दिया है 44 और जब इसको सॉल्ब करते हैं तो यह होता है इंटो एंटो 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 प्लेस पे लेवन रखा तो लेवन लेवर मैनिस 3 8 8 by 2 4 देखिए यह आगया अंसर तो दिस इस दा वाइट अंसर अगर आपके पार टेक्निक हैं तो आप कोशन को बहुत कुक्ली सॉल्ब कर सकते हैं राइट नोट डान इस कोशन कोशन अबर सेकेंड देखिए क्या है लेट एक्स बीदा यूनिवर्सल है अगर आपको बोला एंड है को अगर आपको बोला एंड है कॉंपलीमेंट इंटरसेक्शन बीकॉंपलीमेंट लॉचिकली देखिएगा एक्स यूनिवर्सल साइट है आप अगर आपको समझें तो कुछ ऐसा है सपोस्थ ये ए ये बी है शैट थरीका कॉष्षन है common 100 है में 200 है तो ये अंटरед हो गया बी में 300 है तो 200 हो गया रैट आपको एक चीज़ बोले की एंञेंश कितना होगा आप देखिए, एक चीज़ समझे, N A complement union B complement equal to, आपको given है 300, यह given है 300, अब N A complement union B complement equal to होता, N X minus N A plus N B minus N A intersection B, अगर आपको basic formula clear है, तो कभी problem नहीं हो जगती, तो 300 minus equal to N X minus, अब देखिए, सब कसम आप निकाल चुके 300, 400, यह 400 add हो गया, तो N X कितना आ गया, N X आ गया 700, तो 700 is a right answer, right, note down this question, yes, next question देखते हैं कि third question क्या, और एक बात और बोलूँगा, अभी हम paper, जो order line से कर रहे हैं, पर आप हमेशा simple to tough order में करिए, selection of question is more important, जितना अच्छा selection of question होगा, उतना time save होगा, second thing, writing work minimize करिए, every step save 20 seconds, मैंने आपको जो techniques बताएं, उन techniques को बहुत अच्छा तो यूज करिए, अब देखिए क्या है अगला question, इन a college of 300 students, एक college में 300 students है, every student read five newspaper, इन a college of 300 students, every student read five newspaper and every newspaper is read 60 students, number one, हर student five newspaper read करता ही करता है, logically समझे कि every student read five newspaper, यानि मेरे पास मैं पांच newspaper read करूँगा, ऐसे 30 student five newspaper read करेंगे, अब एक और बात बोलिए, और जो paper library में आ रहे हैं, हर paper को at least लिखा हुआ देखिए, and every newspaper is read by 60 student, यानि हर paper 60 student read कर रहा है, right, तो simple logic है, पहले अगर हम देखें, तो logically अगर एक student एक newspaper पढ़ता है, तो 1500 newspaper लगते, 300 into 5, अब हर newspaper को 60 student read कर रहे हैं, तो divided by 60 कर दीजिए, तो आपने जैसे ही कर रहा तो देखिए, दिवाइट कर रहे हैं, तो 25, तो exactly 25 newspaper इस college में आना चाहिए, because every student read 5 newspaper and every newspaper read 60 student, यानि जो paper आ रहा है, वो साथ बच 60 student पढ़ना है और हर student को 5 newspaper पढ़ना ही है, तो 25 papers उचे स्कूल में आना चाहिए, right? Not down this question? Yes, next question देखते हैं देखिए, next question क्या है, बहुत अच्छा question है, the number of way of forming different 9 digit numbers from the number 223355888, यह 9 digit के number दिये हैं, इनको rearrange करना है, कैसे सुनियेगा, the number of way of forming different 9 digit numbers from the number 22335588, by rearranging its digit so that the odd digit occupy even position यह even possibilities, अब देखिए, एक बार समझे कितना अच्छा question है, total आपको पर्मटेशन को पर्मटेशन में जो fundamental counting पर सिखा है, इसलिए मैं बोलाँ कि जो foundation कोर्स आपके पास है, अगर आपने उसको एक बार complete कर लिया, आपको इभी paper easily solve कर लेंगे, 1,2,3,4,5,6,7,8,9, अब देखिए, यह even positions है, और यह odd positions है, odd position पर आपको even number रखना है, even position पर आपको odd number रखना, अब आप ध्यान दे तो odd number 4 ही है, फोर number को इन position पर fix करना है, 2,4,6,8 ऐसा सुची, तो फोर number को arrange करने के ज़िए, factor 4 जो number repeat होते हैं, उनका क्या करते हैं, divide 2 times 3, 2 times 5, into odd numbers factor 5, यह 2 times divide हो रहा है, यह 3 times, solve कर देखिए, 24 by 4, यानि 6, यह हो गया 6, तू जा 12, और यह हो गया 120, यहानि, into कितना हो जाएगा 5, 4, यह हो जाएगा 10, तो टोटल अंसर आ गया 60, right, क्योंकि यह 6, तू 12 हो जाएगा, यह 120 हो जाएगा, तो दिवाइट कर दिया, तो correct answer will be 60, right, note down this question, yes, next question देखिए, fifth question यह question बिल्कुल आपको repeat हो गया, इस तरह का question आपने practice test में भी किया हुआ है, कि anti-air gun इसकी probability shots की दी हुए है, shot one की probability है, point four, second shot की probability है, point three, third shot की probability है, point two, and fourth shot की probability है, point one, fourth shoot आपको करना है, respectively the probability that the gun hit the plane, अब probability gun hit the plane, तो यह at least one minus हो गया, तो one minus first shot, second shot, third shot, and fourth shot, इसका negation लगा ले, one minus, one minus point four, one minus point three, one minus point two, and one minus point one, इसको चाहें तो ratio में लिखने तो ज्यादा आसान होगा आपके लिए, right, note down this question, next देखिते हैं, question number six, six question क्या है समझते हैं, question number six है, if the mean of the square of first and natural number be 11, mean of the first, सुनिए क्या question, if the mean of square of first and natural number be 11, यानि, one square, two square, three square, इनके n numbers का जो mean है, वो 11 है, तो आपको पूशा है, कि n कितना होगा, देखिये sum of, इनको आप sum कर देजिए, sum of sigma n square upon number of term, this equal to mean होता है, यह 11 है, यह क्या होता है, n, n plus one, 2n plus one by six, और एक n, इससे divide हो गया, अब एक तरह से 66 हो गया, यह n plus one है, यह 2n plus one है, अब आप option से भी help ले सकते हैं, कि n की value क्या हो सकती है, तो n की value ऐसी होना चाहिए, जिसका एक factor, 11 और एक six होता है, तो n की जगह अगर मैं 5 रख दू, तो देखिये, 5 plus one six, 10 plus one eleven, यहां अगर लॉजिकल स्टॉंग है, तो आप पहले से quantity equation बनाएंगे, सब में टाइम बेस्ट नी करना तो तो जो मेरा में कंसर्ड है कि आपके पास question solving approach होना चाहिए, यानि every step save 20 seconds, मतला अगर आप every step save करता 20 seconds, तो अब आप अननिसरी अगर माल लीजिए, एक जांपल कि ऐसा लिखते कि 2 n स्क्वेर, फिर 2 n plus n plus 1, फिर 66 एक्वल टू आप देखिए, कि खुद ही आपको समझ में आ रहा होगा कि कैसे time बलता हमें पता ही नहीं चलता कि हम कब time kill कर देते यह बहुत important बात है और यह चीज अगर आपने सेव करी तो आप कहीं ना कहीं अपने स्कोर्स को बढ़ा पाएंगे और यही एक कोशिश है मेरी कि आप अच्छे से पढ़ाई करें कोशिश करें कि maximum attempt हो उसके लिए हर एक लेबल पर अपने आपको तयार करें जिससे question आप निजेटली सौल कर पाया नोट करिये यह सब्सक्राइब कि क्या दिया हुआ है था प्रॉलिटी अवर रेजर ब्लेट तो बीदिफेक्टिव इस पॉइंट जिरो जिरो टू यानि ऐसा भी बोल सकते तू बाइं वन थाउजन दब्लेड आर इन पैकेट ऑफ टेन का रेजर देन नंब्र पाकेट कंटेनींुड डेफेक्टिव लेट इनजटर्फ तो पहले अगर एक पैकेट के प्रिफेक्टिव की बात करो टू बाइं थांट इन्टरी नैंनि आम बोल सकते तू बाई हंड्रेद और टू बाई हंड्रेड तो अगर मैं बोलू क्या और टे तो हंडेट पकेट्ट तो तेन थाउजन में त्यूहंडट माइनस कर दिए तो 9800 उसका निरस रचल आउसर है वह लगा सकते क्योंकि पॉइंट यह पॉइंट जी दिया तो 9800 टुई राइट आंसर यह था कॉर्शन नंबर एट देखे ते क्या है तो वेरिबल है लीश्ट स् कोशन है जो आपके syllabus का पार्ट नहीं है याद रखेगा यह पहले syllabus का पार्ट था अब नहीं है इसको करना ही होता है कि एक लाइन यह दिए हुए एक लाइन यह दिए हुए अब आपको regression coefficient बताना है तो आपको वी बाइक्स निकालना होगा बी एकस वाइन निकालना ओता है और र होता है रूड़ अब बीवाइक्स इंटु पी एकस वाइन रिमेंबर जब भी आर की वालू होती है वो 0 से 1 के बीश में होगी पेजिए प्लूजिकली देखें तो माइनश वन से प्लस ब्लस बीच में होती है पर्फेट्ट को रिलेशन होता है प्लस ब्लस नेगेटिव प्लस परिशन होता तो माइनश वन अब इसमें आपको एक equation को y on x मानना पड़ता एक को x on y जिसको अगर मैं x on y मानूं तो और वो भी इन दूनों का multiply less than 1 होना चाहिए उसे आपसे मानते तो इस पर देखके समझ मारा कि अगर इसको x on y मानूं तो ज्यादा अच्छा है minus y plus 31 यह by 6 भी कर दीजिए यहां पर भी 6 तो bxy हो गया minus 1 by 6 ऐसे ही आप इससे y के बहुत में बना लें तो y क्वल तो आप लिख सकते हैं minus 3 by 2 x plus 26 by 2 और यह हो गया by x this is minus 3 by 2 एक और important बात है जो ध्यान रखनी है हमेशा कि जब भी दोनों निगेटिव हो तो आर भी निगेटिव होता है तो जो अंसर निगेटिव हो करेक्ट अब आर के हो जाएगा तो 1 by 6 into 3 by 2 यानि 1 by 2 यानि 0.5 बट निगेटिव का होगा क्यूंकि दोनों निगेटिव है तो पर आरिया आपके syllabus का पार्ट नहीं तो इसकेप भी कर सकते इस question को इसमें कोई problem नहीं है no down this question yes next question देखते हैं कि क्या आप कार complete the first half journey एक कार जो first half journey A to B जीवन velocity से cover करती है and second half journey B to velocity से करती है then average velocity of the car for the whole journey यार रखिएगा यहां पर अगर equal distances हैं तो हमेशा harmonic mean लगेगा यह मैंने आपको पढ़ाया हुआ है निटू वीवन वीटू अपॉन वीटू अपॉन प्लस वीटू यार पक्षेगा क्यूंकि जब दो पार्ट इक्वल है जितना गय उतना आया तो average speed arithmetic means से नहीं harmonic means से निकालना है यह तो बीवन वीटू अपॉन वीटू प्लस वीटू राइट यस नेक्स देख्टेगे क्वेशन नमबर टैन क्या है विश्चन नमबर टैने दवीन फस्टनेस्ट लंबर इस इक्वल टू न फस्टनेस्ट लंबर एक्वल टू एं प्लस से नहीं कि सिम्पल ए मेन ऑफ से नहीं प्लस नहीं फरेस्टनेस्ट लंबर ट्रेशन नहीं अंगर क्राइट टोना इस प्लस नचेवल टू प्लस n plus 7 by 3 और mean क्या होता है sum of all observation upon number of term तो कितना है n plus 7 upon 3 equal to n into n plus 1 by 2 and number of term n है यह cancel तो finally 2n plus 14 equal to 3n plus 3 यानि n equal to 11 तो correct answer will be 11 क्योंकि यह इदर चला जाएगा सब्टेक हो जाएगा हर तरह की questions simple tough दीरे दीरे समझते हो चलिए फिर उसका रीजनिंग करेंगे हर एक portion को अच्छे से cover कर सकते अगर आप proper तरीके से theory पढ़ रहे हैं proper तरीके से foundation cover कर रहे है note down this question